नमस्कार दोस्तों स्वागत हैं आपको मेरे चैल में फिर से एक बार में हूँ आपकी वही अंजली काश एक दिन ऐसा भी आए हम तेरी बाहों में समाज आए सिरफ हम हो और तुम हो और वक्त ही छहर जाए यहां आपने साइस सुना माज के रिले रैशिफल की बात कर रहे हैं सबसे पहले आज उनका बात है या अनुवर्सरी है उनको मेरी तरफ से छेर सारे गुड़ विशिस तो चलिए अब शिरू करते हैं जिन्दगी बहुत हसीर है कभी हसाती है तो कभी रूलाती है लेकिन जो जिन्दगी की भीड में खुश रहता है जिन्दगी उसी की आगे सर जुकाती है जो अपरी में कुछ पाना चाहती है वो समुंदर में भी पत्थरों के पुल बना लेती है अगर आप बे कुछ जिन्दगी में पाना चाहते हो कोई सक्सेस चाहते हो तो हिम्मत मत हारना आप वो सब कर सकते हो जो आप सोच सकते हो हमने तो सच्चे किस्से शिराब खाने में सुने वो भी हाथों में जाम लेकर और हमने तो जूटे किस्से अदालत में भी सुने हैं वो भी गीता और कुरान लेकर जिन्दगी बहुत खूब सूरत है जिन्दगी से प्यार करो अगर हो राग तो सुबा का इंतिजार करो वो पल भी आएगा जिसका तुझे इंतिजार है बस उस खुदा पर भरोसा और वक्त पर एतबार करो आपको भी वक्त पर एतबार करना चाहिए कि एक दिन हमारा वक्त जरूर आएगा अगर ऐसे सोच होगी तो जरूर आएगा जिन्दगी में जीत और हार है किसके लिए एक दूसरे में इतनी तक्रार है किसके लिए जो आया है इस दुनिया में एक दिन वो जाएगा एए इंसान तो तुझे इतना गुमान है किसके लिए सबस्वेल में आपको बता दू कि हिजाब के लिए लखी कलर याने की भागिशाली जो रंग है कलर है वो रहेगा केसरिया और अंक जो रहने वाला है लखी नंबर वो रहेगा नंबर तीन आज कुछ क्रेटिव कीजिएगा आज आज आप में एनर्जी कस्तर बहुत ही उंचा देखने को मिल रहा है शितारे की आपका पुरा-पुरा साथ दे रहे हैं कुछ नया कीजिए, इनोवेटिव कीजिएगा अज आपको अच्छे अफसर मिल रहे हैं इसे फाइदा उचाएगे इसे सही दिशा दीचिए तो बैटर रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं किसी भी प्रकार की आज आज आपको कमी नहीं आएगी चाहे वो आर्थिक के रूप से हो या फिर आपको मानसिक शान्ती की रूप में हो तो आज आपको हर चीज मिलने वाली है इसे के साथ ही आज ये भी जरूरी है कि आप जो अपना प्रयास है वो लगातार करते रहे और हाँ फल की चिंता मत कीजिगा क्योंकि जो मेहनत करता है भगवान उसकी मेहनत का फल अवश्य ही देते हैं तो इसमें कोई भी शक मत कीजिगा धनलाव के बहुत उची तफसर आपको आज मिल सकते हैं केवल अपने विवहार में सहीं बनाना होगा जाने कि जैसे आपका नेचर है आपका जो दूसरों से लेना देना है पैसे उधार वगएरा जो भी आप लेना देना करते हैं उसको आगर आप सही टाइम पर लेंगे या देंगे तो जादा बैटर डिजर्ट देखने को मिल सकते हैं काफी समय से किसे रुके हुए काम की आज बनने की संभावना नजर आ रहे है जिससे जो है आप कावी खुश रहे है ध्यान आपको फोकस रहेगा पुरा और सफलता भी मिलने के योग नजर आ रहे है पैतरिक प्रॉपर्टी समंदी काम भी इसाने से निबढ़ सकता है आज आपको पैतरिक प्रॉपर्टी मिल सकती है आज जो है अवस्तिता की बहुत वज़ा से आपको तनाव की मिल सकते है यारि कि अज़ बिजनस थोड़ा जामाद डोल हो सकता है उसकी वज़ा से तनाव हलका महसूस कर पाएंगे जिसका प्रभाव आपकी कारक शेत्र पतो पड़ेगा ही काम की घते पिधी भी होगे सोच विचार में दिन आपका निगल सकता है और हाँ अंजान व्यक्तिवर भरोसा मत कीजेगा प्लीज इस बात का जो है विशेश रूप से ध्यान रखना होगा सिधारे कहते हैं कि आज आपको अपने योगिता के मताबिक काम मिलने या कोई भूमिका मिलने से आपको थोड़ी जो है बहुत अच्छी चीज़े मिल सकते हैं यानि कि आप जो हैं खुशी से फूला नहीं समाएंगे आज आपकी जरीव काम होगा और आपके मुदाबेखी काम हो बाएगा इसकारण अपनी मन में आज आपको कोई तना भी नहीं आएगा सब कुछ नॉर्मल रहेगा अफसर अगर आपको नहीं मिलता है क्योंकि आप मेंसे कई लोगों को मिल रहा है और कई लोगों को कर नहीं भी मिलता है तो अफसर को अपने आप बनाने का यतन कीजिए प्रयास कीजिए अपने आपको चलेंटिर बनाएगे कि आपको ये अफसर मिले और बोज आपकी सरहना करे आपकी पत परतिष्ठा हो मिले तो आज कुछ ऐसा नया शुरू कीजिए जिसे कि आपको आने मेले दिनों में बहुत फायदा हो कोई नहीं योजना बनाईए और उस पर काम करना वलकि अभी से शुरू कीजिए जादा धेल मत दीजिएगा इसके साथ या जब भाईयों के साथ मिल कर कुछ important बातों पर आप बाचित कर सकते हैं जिसे की बहतर results सामने आएंगे आपके और हाँ भविश्य से लेडिट कुछ योजनाए भी बन सकती है साथ ही भूमी के विस्ताय से लेडिट सफलता हाथ लगेगी अगर भूमी आप खरिदना चाहते हैं सेल करना चाहते हैं तो उसमें भी कोई दिकतें नहीं आने वाले है सब कुछ normally complete हो जाएगा अपने सभाव और विचारों पर काबू रखना होगा क्योंकि आपका जो है शेंकालू सभाव यानि गरव शक करते हैं किसी पी चीज़ पर तो परशानी का कारण बन सकता है या आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा अपने आपको इस मानसमान समंदी कोई नकरात्मक सितीब नहीं बन नहीं है आपको मानसमान पूरा मिलेगा बस आपको self confidence रखना है over confidence नहीं रखना है इस बात का विशेश रुप से ध्यान देना होगा चलिए बात करते हैं आज की विशेश जो है business और करण के बारे में तो आज business और करण कहता है कि आज आपके विविसाई में हर काम में पक्के बिल दोरा ही लेंदेन कीजेगा क्योंकि किसी से धोका मिलने की संभावना है सितारे कहते हैं कि साथ retail related कारियों में भी अधिक ध्यान देना होगा फोकस देना होगा और अपनी योजनाओं को अपने तकी सीमिद रखना होगा अगर यह योजनाओ लीक होगी तो कोई इसका गलत फाइदा भी उठा सकता है तो उसलिए जो अपनी जो प्लानिंग्स है वो अपने तक ही रखेगा तो जादा बेटर रिजल्ट मिल सकते हैं कोई अच्छा नया उसराज मिलने वाला है विपारियों को और जो लोग जॉब करने की तलाश कर रहे हैं उन्हें सफलता भी आज के दिन अच्छी खलवासे मिल सकती है कारिक शेत्र में किसी करमचारी से कोई मतभेद होने की संभावना नजर आ रही है जादा तर फैसले खुद ही ले तो अच्छा है किसी भी प्रकार की चोरी होने की भी संभावना बन रही है शेर मार्केट से जुड़े हुए जो लोग हैं आज सावधा नहने की जरूरत है कोई शेर जो हैं आज काफी डाउन चला जा सकता है मैं तो कहती हो कि आज की दिन कोई शेर भी मत खरीजेगा और ना ही कोई लिन दिन कीजेगा तो जादा बैटर रिजल देखने को मिलेंगे आपको खुद का बिजनस शुरू करने के लिए आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा खुद की महनत कीजिए तो बहुत ही आपको सरहना भी बिलेगी साद इसाद में आर्थिक चीजे भी काफी हद तक आपकी सुदर सकती है तो ये बात की हमने बिजनस और करर की तो बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में तो लव लाइफ कहती है कि अपने किसी भी काम में जीवन साथी की सलह लेना आपके लिए बहतर सावित हो सकता है और आप काफी तनाम मुक्त भी खुद को महसूस कर सकते हैं आज के दिन परिवार के जरूरतों पर भी ध्यान दे रहा होगा साद इसाद अपने लिए भी थोड़ा समय निकाले जो कि आप कभी नहीं निकालते हैं जी हाँ मैं हमेशा कहती हूँ कि खुद के लिए समय निकाले ये बहुत हो गया दूसरों के लिए कुछ समय जो है अगर आप निकालेंगे तो आपके काफी जो काम है पैंडिंग्स पढ़ रहे थे अपने लिए वो कम्प्लीट होते चले जाएंगे आज रिष्टों में किसे विबाद से चिंतिन मत होईएगा परिशितिया जल्दी ही जो है अनकोल यानिके नॉर्मल होती चले जाएंगे पती पतनी अपनी अपनी वियस्तिताओं की वज़ए से एक दूसरे से को समय नहीं दे पाएंगे फिर भी एक दूसरे के प्रती जो है सम्मान होने की वज़ए से संबंध मजूर बने रहेंगे यज़े के साथ ही जो लोग सिंगल से उनके लिए बहुत इच्छे रिजल्ट यानि की अच्छे प्रस्ताब आने वाले हैं बात करते हैं और आगे बढ़ते हैं आज की स्वास्ते के बारे में तो स्वास्ते कहता है कि इसे भाव में आज चिर्चिरा बन देखने को मिल सकता है और तिनाव रहने की वज़़े से जो है आपका आत्म बल में भी आज कमी काफी हद तक देखी जा सकती है किसी पुराने रोग से जल्द ही विचात मिलेगा थोड़ी उर्चा की कमी देखने को मिलेगी और हाँ जितने भी उर्चा बची है उसको जरा सही दिशार देजे तो बहुत अच्छा होगा आपके लिए अज आपको पैरों में कुछ समस्याइं हो सकती है पैर की थोड़ा ध्यान रखे पैट के निजने हिस्से में भी दर्द हो सकती है गरिष्टे वे बादी की चीजों का सेवन से परहेस कीजेगा हो सके तो गरम पानी का सेवन जादा कीजे इसे पैट भी आपका साफ रहेगा तो अब बात करते हैं आज की विशी शुपाई के बारे में तो अज आपके लिवी शी शुपाई रहेगा कि आज आपको जो है अपनी माता पिता को कुछ करने के लिए उनको उपहार देना जाहिए इसके साथ हैं गर आप माता पिता की सेवा करते हैं तो भगवान आपसे बेहदी खुश होंगे और हाँ याद रखें कि अगर आप जरूरत मंदों की मदद करते हैं तो वो भी बढ़िया रहेगा तो दोस्तों कि आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करें शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना